Good morning class four. Last day हम लोग पढ़ रहे थे वाटर के बारे में, वाटर और इसके फॉर्म्स के बारे में। uh, आज आगे जानेंगे, है ना, प्रॉपर्टीज़ ऑफ वाटर। ठीक है, वाटर की अगर बात करें तो वाटर की काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, काफ़ी ज़रूरी जो है वो क्या वाटर में खूबियाँ होती हैं, एक एक करके सबको जानेंगे। पहली खूबी क्या है कि वाटर कलरलेस है, वाटर का कोई भी कलर नहीं होता है, ठीक है, ना ही इसका कोई टेस्ट होता है, वाटर का ना ही कलर होता है और ना ही कोई टेस्ट होता है। वाटर की अगर बात करें तो वाटर अपने अंदर काफ़ी चीज़ों को घोल सकता है, है ना। वाटर जो है वो अपने अंदर काफ़ी चीज़ों को घोल सकता है। जैसे मान लीजिए नींबू है तो नींबू का आप रस डालते हैं तो पानी है या नींबू का रस है पता चलता है क्या? नहीं है, है ना, वो गाढ़ा जैसा थोड़ा लगता है, यही ना एक अंतर है। लेकिन आप वाटर में से नींबू के पानी को, नींबू के रस को अलग कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। साथ ही वैसे ही आप देखिए पानी में अगर नमक डाल दें, नमक घुल जाता है, पता ही नहीं चलता है कि पानी में नमक डाला हुआ है कि नहीं डाला हुआ है, है ना। तो यानी कि वाटर में, है ना, चीज़ों को अपने अंदर घोलने की जो एक कैरेक्टरिस्टिक्स है ये काफ़ी विशेष कैरेक्टरिस्टिक है। वाटर की अगर बात करें तो टेस्ट और कलर के साथ साथ उसमें कोई स्मेल भी नहीं होता है। वाटर के पास अपना कोई आकार भी नहीं होता है। बॉटल में डालेंगे बॉटल के शेप का हो जाएगा, ग्लास में डालेंगे ग्लास के शेप का हो जाएगा। वाटर का कोई भी फिक्स आकार नहीं है, ठीक है। वाटर की अगर बात करें फॉर्म्स की, तो वाटर अलग-अलग फॉर्म्स में होता है, ठीक है। पहला फॉर्म है लिक्विड, फिर दूसरा है सॉलिड और तीसरा है गैस। एक एक करके बारे में इन तीनों के बारे में जानते हैं। सॉलिड स्टेट की अगर बात करें तो वाटर अपने सॉलिड स्टेट में कौन से फॉर्म में होता है? तो आइस के फॉर्म में, है ना, बर्फ़ के फॉर्म में जो वाटर होता है ना, उसका शेप क्या होता है? फिक्स होता है, वो सॉलिड होता है, मजबूत होता है, है ना। उसके बाद अगर लिक्विड में आइए तो ये जो है वो क्या है, वाटर के रूप में रहता है। लिक्विड में अगर आप आते हैं तो जो बेसिक वाटर के रूप में होता है ना, वो हमारा वाटर के रूप में ही होता है, लिक्विड के फॉर्म में आप आएंगे तो, ठीक है। अगर आप गैशियस फॉर्म में आते हैं तो गैशियस फॉर्म में हमारे हवा में ही मौजूद है। हवा में जो भाप है, आप पानी गर्म करते तो भाप बन के ऊपर उठता है ना, वो वाटर वेपर होता है, ठीक है। वो हमारे आसपास मौजूद है लेकिन हम लोगों को नज़र नहीं आता है क्योंकि हवा में वो घुला हुआ है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए बर्फ़ कर, मान लीजिए यहाँ देखिए एक, एक फिगर सा बनाया हुआ है बुक में, आइस है, आइस को अगर गर्म किया जाए तो वो क्या होगा, वाटर में बनेगा। वाटर को अगर गर्म किया जाए तो वाटर वेपर में बन जाएगा। अब इसका उल्टा प्रोसेस, वाटर वेपर को अगर ठंडा किया जाए तो पहले वो वाटर बनेगा और फिर वाटर को ठंडा किया जाए तो वो आइस बन जाएगा, ठीक है। तो ये जो है वो क्या एक पूरा साइकिल है जो चलता है। इसके बाद अगर बात करें जो है वो क्या यहाँ पे कुछ बताई गई हैं चीज़ें। अगर मान लीजिए कि हम धूप में कपड़ा सुखाते हैं गीला, तो कपड़ा कैसे सूख जाता है, है ना? कपड़ा इसलिए सूखता है कि कपड़ा में जो पानी होता है वो जो है वो क्या है, इवेपोरेट हो जाता है, यानी कि पानी को गर्म करने पे भाप बनता है ना, तो जब कपड़ा को धूप में सुखाएँगे तो जो पानी उसमें से जो है वो क्या, कपड़े में से जो पानी है वो भाप बनकर उड़ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है वो क्या हम लोगों का होता है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ बता रहा है, put some water in dry glass, कुछ सूखा ग्लास है उसमें कुछ पानी डाल दीजिए, ठीक है, उसमें आइस क्यूब डाल दीजिए। आइस क्यूब की अगर बात करें, यानी कि अगर बर्फ़ उसमें डाल देंगे आप पानी में, तो आप क्या देखेंगे कि पानी के गिलास के बाहर थोड़ा सा छोटा छोटा ड्रॉपलेट आ गया, यानी कि गिलास बाहर की तरफ से गीला हो गया है। इसका मतलब कि हवा में जो हमारा वाटर वेपर है वो ठंडा होकर पानी बन गया जो गिलास के आसपास था। समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से ये सिस्टम हम लोग का दिया गया। चलिए अगला आते हैं वाटर साइकिल पे। तो उसी तरीके से यहाँ बता रहा है कि जो भी पानी रोड पे है, सड़क पे है, नदी में बह रहा है, समुद्र में है, जब सूरज की गर्मी उस पानी पर पड़ती है तो वो भाप बनकर ऊपर उठता है, ठीक है। और वो जो भाप बनकर ऊपर उठता है, जब बहुत ऊपर जाता है, जब सरफेस से सतह से जब बहुत ऊपर जाता है तो ऊपर ठंडी हवाएँ होती हैं। तो जब ठंडी हवाओं के साथ वो मिक्स होता है ना, तो वो क्या बनाता है, बादल बनाता है, ठीक है। और बादल जो है वो क्या है, चूँकि ठंडी हो गई है वो हवा जो नीचे से ऊपर गई है, तो वो पानी में बदल जाएगी बादल बनने के बाद, इसलिए जो है क्या वो बरसात के रूप में नीचे आ जाती है, ठीक है। और वही बरसात जब ज़मीन पर गिरती है तो वही पानी जो है वो क्या नदियों में वापस जुड़ जाता है, ठीक है। यानी कि नदी का पानी ऊपर गया, भाप बन के बादल बना, बारिश हुआ, फिर वही पानी नदी में आ गया, यानी कि एक पूरा साइकिल चलता है ना, इसी को जो है वो क्या है वाटर साइकिल के नाम से जानते हैं। टिडबिट्स में देखो कुछ बातें दी गई हैं। बोल रहा है कभी कभी रेन यानी कि बरसात जो है वो क्या है बहुत ठंडी इलाके में बहती है, और ठंडे रीजन में जब बरसात होती है ना तो उसी कारण से जो पानी है वो क्या हो जाता है, बर्फ़ बन जाता है। तो कई जगह बर्फ़बारी भी होती है, ठीक है। और कई बार क्या होता है ना कि ज़्यादा ठंड होने से या फिर जो है वो क्या है ठंडी हवाओं के संपर्क में आ जाने से जो वाटर है वो बर्फ़ का गोला, छोटा छोटा गोला, मजबूत सा गोला बन जाता है, तो ओले पड़ जाते हैं, है ना, हेल स्टॉर्म उसको कहते हैं। तो ये जो है वो क्या है अलग अलग बरसात का रूप है, ठीक है। जो हल्की हल्की स्नोफॉल होती है उसमें कभी कभी आप देखेंगे तिरछी तिरछी स्नो गिर रही है, मतलब बहुत हल्की हल्की स्नो गिर रही है, तो वो स्नोफ्लेक्स कहलाता है। वैसे ही देखो नीचे दिया हुआ है रेन गॉग, ये एक वो डिवाइस है जिससे रेनफॉल को मेज़र किया जाता है, ठीक है। तो ये जो है वो क्या है हम लोगों को रेन मेजरिंग डिवाइस है। तो ये जो चैप्टर है वो यहाँ पे आके समाप्त होता है। आप इस चैप्टर को एनालाइज कीजिए अच्छे से, इसका आप क्या करेंगे कीवर्ड्स को कॉपी पे लिख लेंगे, साथ ही इसका ऑब्जेक्टिव बनाने का प्रयास करना है, ठीक है। प्रयास इन द सेंस कि सभी लोगों को ऑब्जेक्टिव बनाकर दिखाना है, है ना। ऐसा नहीं कि बता दिया गया या बोल दिया गया लेकिन ऑब्जेक्टिव एक का भी नहीं है, सारे बच्चों को ऑब्जेक्टिव आना चाहिए, ठीक है ना।